हेलो दोस्तों, पूरी lucent hindi grammar GK की निचोड़ की इस वीडियो में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का दसवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी नौ पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाले दोस्तों आपको एक हज़ार महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि बार बार एग्जाम के अंदर रिपीट हो रहे हैं दोस्तों, और आने वाले सभी एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों। तो सारे क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो।
क्वेश्चन है, hindi भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है hindi भाषा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो मराठी भाषा है वह भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। नेक्स्ट है, उच्चारण के वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों के कितने भेद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, व्यंजनों के दो भेद है। नेक्स्ट है, त ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो हमारे दंत है वह है त ध्वनि का सही उच्चारण स्थान। नेक्स्ट है, व का उच्चारण स्थान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, दंतोष्ठ है व का उच्चारण स्थान। नेक्स्ट है, महेंद्र का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महा प्लस इंद्र है महेंद्र का संधि विच्छेद। नेक्स्ट है, क वर्ण किसके योग से बना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो क प्लस ए है उसके योग से बना हुआ है क वर्ण। नेक्स्ट है, ऊष्म और संयुक्त कितने प्रकार के हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, ए व बी दोनों, मतलब स्वर प्रकार के भी होते हैं और व्यंजन प्रकार के भी होते हैं, ऊष्म और संयुक्त। नेक्स्ट है, स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, पच्चीस प्रकार के होते हैं स्पर्श व्यंजन। नेक्स्ट है, श कौन सा व्यंजन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊष्म व्यंजन का उदाहरण है श। नेक्स्ट है, त्रय वर्ण किसके योग से बना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, त प्लस र प्लस ए के योग से बना हुआ है त्रय वर्ण। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुकूल शब्द है जिसके अंदर वर्ण संबंधी अशुद्धि है। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो अधीन जो शब्द है उसमें कोई भी वर्ण संबंधी अशुद्धि नहीं है, मतलब ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो नारी जो शब्द है उसके अंदर लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में समास संबंधी अशुद्धियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एक तारा है जिसमें समास संबंधी अशुद्धियां हैं। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में हलंत संबंधी अशुद्धियां नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बुद्धिमान शब्द है जिसमें हलंत संबंधी अशुद्धि नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में चंद्र बिंदु संबंधी अशुद्धियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो पहुंच जो शब्द है इसमें चंद्र बिंदु संबंधी अशुद्धि है। नेक्स्ट है, इनमें से अल्प विराम कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वह रोज आता है। तो ये जो आप कॉमा देख पा रहे हो इसको अल्प विराम है इस वाक्य में। नेक्स्ट है, इनमें से योजक चिन्ह कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो डैश देख पा रहे हो आप ये एक योजक चिन्ह है। जैसे हमने लिखा माता पिता, तो माता और पिता को ये जोड़ने का काम कर रहा है, मतलब योजक चिन्ह है ये, जो कि सी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, संज्ञा के कितने भेद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पांच भेद होते हैं संज्ञा के। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा संज्ञा के भेद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, मतलब जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, ये तीनों ही संज्ञा के भेद है। इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो लंबाई है वह भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बुढ़ापा जो शब्द है उसे बनाया गया है जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो सभा जो शब्द है वह समूहवाचक संज्ञा है।
नेक्स्ट है, इनमें से लिंग के भेद कौन से हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, मतलब पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, ये तीनों ही लिंग के भेद है। नेक्स्ट है, खटमल शब्द खटमल शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, पुल्लिंग शब्द है खटमल। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गिलास शब्द है जो कि पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट है, पेंसिल शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्त्रीलिंग शब्द है पेंसिल। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो खाट जो शब्द है वह एक स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द कर्म कारक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मैंने हरि को बुलाया, यह एक कर्म कारक शब्द है। नेक्स्ट है, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर ग्यारह भेद होते हैं सर्वनाम के। नेक्स्ट है, धातु के कितने भेद होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो भेद होते हैं धातु के। नेक्स्ट है, श्याम सोता है, यह कौन सी क्रिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यह अकर्मक क्रिया का उदाहरण है, श्याम सोता है। नेक्स्ट है, अर्थ के अनुसार संयुक्त क्रिया के कितने भेद होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, निन्यानवे भेद होते हैं अर्थ के अनुसार संयुक्त क्रिया के। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द कालवाच्य अवयव है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अब से ऐसी बात नहीं होगी, यह एक कालवाचक अवयव है। नेक्स्ट है, प्रयोग के अनुसार क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तीन भेद होते हैं क्रिया विशेषण के प्रयोग के अनुसार। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द तत्सम से hindi बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आम शब्द है जो कि तत्सम से hindi बनाया गया है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द देशज शब्द है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, चिड़िया शब्द है जो कि देशज शब्द है। क्वेश्चन है, स्त्री पुरुष का जोड़ा कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे हम दंपति कहते हैं। नेक्स्ट है, जहां लोगों का मिलान कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसे हम सम्मेलन कहते हैं, जहां पर लोगों का मिलन होता है। नेक्स्ट है, इनमें से चोर का पर्यायवाची कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मूषक है, जो कि चोर का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, इनमें से हवा का पर्यायवाची कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बयार है, जो कि हवा का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, कान कतरना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बहुत चालाक होना होता है कान कतरना का मतलब। नेक्स्ट है, अपना अपना किया पाना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कर्म का फल भोगना होता है अपना किया पाना मुहावरे का अर्थ। नेक्स्ट है, स्वार्थी होना इस अर्थ का मुहावरा बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अपनी खिचड़ी अलग पकाना होता है मुहावरा स्वार्थी होने का। नेक्स्ट है, मक्खियां मारना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बेकार बैठे रहना होता है मक्खियां मारना मुहावरे का अर्थ। नेक्स्ट है, दूध का दूध पानी का पानी लोकोक्तियों का अर्थ बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सही निर्णय होता है दूध का दूध पानी का पानी होना। नेक्स्ट है, आत्मा का विपरीतार्थक शब्द बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनात्मा होता है आत्मा का विपरीत अर्थ शब्द।